स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल AMU CLASSES के कला के रात आठ बजे के आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग मज़े में होंगे, पढ़ाई को एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलिए सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज भी जो है टॉप तीस प्रश्नों की बेहतरीन श्रृंखला ली गई है और उम्मीद करूंगा कि आपको बेहद पसंद आएगी। और हमारे फेसबुक पेज पे जाके फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आप कुछ हेल्प देना चाहते हैं AMU CLASSES को तो वहाँ पे एक स्टार आपको दिखाई देगा येलो कलर का दाहिने तरफ बाएं तरफ ऊपर, तो चाहे तो आप स्टार सेंड कर सकते हैं सपोर्ट के लिए AMU CLASSES को। तो चलिए, ये फेसबुक पे है जो मैं बता रहा हूँ स्टार वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न कह रहा है कि एम एफ हुसैन किसे अपना प्रिय चित्रकार इनमें से मानते थे? मकबूल फिदा हुसैन साहब इनमें से किसे अपना प्रिय चित्रकार मानते थे? सतीश गुजराल को, या गणेश पाइन को, नंदलाल बोस को, या बीसी सान्याल साहब को। ठीक है, तो पहला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे मौजूद है, और शुरू कर दीजिए कमेंट्स करना, और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, शेयर ज़रूर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो पहले प्रश्न के उत्तर की शुरुआत कर देते हैं हम लोग। तो पहले, पहले प्रश्न के हमारे जो उत्तर होगा मित्रों वो आपका क्या हो जाएगा? बी। क्या हो जाएगा? बी, गणेश पाइन। किसे एम एफ हुसैन अपना प्रिय चित्रकार मानते थे? गणेश पाइन को। ठीक है, नेक्स्ट अगला प्रश्न स्क्रीन का कह रहा है कि आधुनिक कलाकार गणेश पाइन किस माध्यम के लिए प्रसिद्ध थे? एक्रिलिक माध्यम के लिए, या फिर जल रंग माध्यम के लिए, तैल माध्यम के लिए, या टेम्परा माध्यम के लिए? गणेश पाइन साहब जिन्होंने कला के क्षेत्र में बहुत सारे योगदान दिए हैं, किस माध्यम के लिए उन्हें जाना जाता है, यानी किस माध्यम में उनकी प्रसिद्धि थी इनमें से? ठीक है, तो इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा आपका डी, टेम्परा माध्यम में। गणेश पाइन साहब प्रसिद्ध थे टेम्परा माध्यम में। ठीक है, बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है, देखिएगा, किस कलाकार के द्वारा रचित मीरा का मेवाड़ त्याग चित्र यूनेस्को द्वारा पूरे विश्व में प्रदर्शित किया गया? मतलब इसमें से एक कलाकार हैं जिन्होंने चित्र रचा मीरा का मेवाड़ त्याग, चित्र का नाम है, और उसको यूनेस्को ने जो है के द्वारा पूरे विश्व में उसको प्रदर्शित किया गया था। तो क्या वो नंदलाल बोस का चित्र है ये मीरा का मेवाड़ त्याग, या अवनींद्रनाथ टैगोर का, जे एम अहिवासी, ठीक है, या असित कुमार हल्दर?
यानी जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी पूरा नाम है, ये तीसरे वाले जो ऑप्शन में है आपके, ठीक है। तो मीरा का मेवाड़ त्याग यूनेस्को द्वारा पूरे विश्व में प्रदर्शित किया गया और बनाया गया, रचा गया किनके द्वारा? तो मित्रों ये रचा गया जे एम अहिवासी, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है हमारा प्रश्न, इन्हें दक्षिण भारत में आधुनिक कला का जन्मदाता माना जाता है। कहाँ पे? दक्षिण भारत की बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। इन्हें दक्षिण भारत में आधुनिक कला का, यानी दक्षिण भारत में आधुनिक कला का जन्मदाता इन्हें माना जाता है। तो क्या वो केसीएस पनिकर हैं जिन्हें दक्षिण भारत के आधुनिक कला का जन्मदाता माना जाता है, या मुकुल चंद्र डे हैं, अकबर पद्मसी या मंजीत बाबा? किसे? उम्मीद है कि ड्रॉप करना शुरू कर दिए होंगे आप लोग कमेंट्स को, और फेसबुक पेज को फॉलो करके स्टार सपोर्ट जरूर करिए, क्योंकि जहां मैं पढ़ाता हूं वहां पे कुछ ऐसे बच्चे होते हैं मित्रों जिनको मैं स्पेशली जो है, जो वीक बच्चे होते हैं उनको फीस वगैरह से हेल्प करता हूं। तो अगर आप इस तरह के सपोर्ट देते हैं तो आपको भी जो है उसमें भागीदारी कर किया जा सकता है, हेल्प दिया जा सकता है उन बच्चों को, ठीक है। तो मित्रों हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो आपका हो जाएगा ए, केसीएस पनिकर। दक्षिण भारत में आधुनिक कला के जन्मदाता केसीएस पनिकर साहब, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है गर्भवती स्त्री नामक चित्र के चित्रकार हैं, ठीक है। गर्भवती स्त्री, इस चित्र को किस चित्रकार ने बनाया है? मंजीत बाबा ने, या फिर केसीएस पनिकर साहब ने, तपन दास या नित्यानंद महापात्रा? किसने? फटाफट कमेंट्स लाइक शेयर करते रहिए। बहुत मेहनत से वीडियो बनाया जाता है, इसलिए वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा और ईमानदारी से अपने टेस्ट को देखिएगा। तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा केसीएस पनिकर साहब का। किसका है? केसीएस पनिकर साहब का बनाया ये चित्र है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए हमारे स्क्रीन का क्या कह रहा है, कौन से आधुनिक कलाकार अपनी मूल प्रेरणा मातिस को मानते थे? मतलब जो अपनी मूल प्रेरणा मानते थे वो किन्हें मानते थे? पाश्चात्य कलाकार हेनरी मातिस को मानते थे। क्या वो मृणालिनी मुखर्जी थी जो मूल प्रेरणा मातिस को मानती थी, या फिर मीरा मुखर्जी थी, या विनोद बिहारी मुखर्जी थे, या फिर शैलोज मुखर्जी थे? इनमें से वो कौन सी मुखर्जी हैं जो अपनी मूल प्रेरणा जो है, मूल प्रेरणा वो हेनरी मातिस को मानते थे? मानते थे है मतलब कि वो क्या है, जाहिर सी बात है मानते थे शब्द में लिखा है तो वो मेल कलाकार हैं इसमें से, ठीक है। ये भी एक थोड़ा तरीका है अपने दिमाग में सोच लेने का और पकड़ने का आंसर।
तो सही जवाब क्या होगा? तो सही जवाब होगा इसका मित्रों हमारे इस प्रश्न का डी, सैलोज मुखर्जी। सैलोज मुखर्जी जो है वो अपनी मूल प्रेरणा किसे मानते थे? मातिश को मानते थे। राइट आंसर डी हो जाएगा प्रश्न संख्या छः का। अगला बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का देखिए क्या कह रहा है। किस कलाकार ने रेखा चित्र Kolkata the city I love के नाम से प्रकाशित से प्रकाशित हुई? किस कलाकार के नहीं, किस कलाकार की रेखा चित्र, ठीक है, यहाँ के नहीं होगा की होगा। किस कलाकार की रेखा चित्र Kolkata the city I love के नाम से प्रकाशित हुई? यानी उनके रेखा चित्र को Kolkata the city I love के नाम से प्रकाशित हुई। जैनुअल आबदीन के या रथिन मित्रा के, नित्यानंद महापात्रा के या तपन दास के। तो आज भी टॉप तीस प्रश्नों की श्रृंखला और वो भी एकदम बेस्ट है, और इस बेस्ट श्रृंखला को और बेस्ट बनाएंगे आप अपने कमेंट्स, लाइक और सपोर्ट के साथ। तो Kolkata the city I love के नाम से प्रकाशित हुई जो रेखा चित्र जिनकी वो थी आपके, वो कौन थे? रथिन मित्रा। कौन थे? रथिन मित्रा। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है हमारा, accidental on a payday नामक चित्र के चित्रकार हैं। चित्र का नाम है accidental on a payday. इस चित्र को किस चित्रकार ने चित्रित किया? सुधीर पटवर्धन या रथिन मित्रा, मंजीत बाबा या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए कमेंट्स फटाफट करते जाइए। और मैं एक बार फिर से आपसे कह रहा हूं कि मेरे फेसबुक पेज को सपोर्ट दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो ज़रूर करिए। ठीक है, तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा ए, सुधीर पटवर्धन का। एक्सीडेंटल ऑन पेडे नामक चित्र सुधीर पटवर्धन ने बनाया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, इमेज क्लोजेज नामक चित्र श्रृंखला के रचनाकार हैं। ये एक श्रृंखला है जिसका नाम है इमेज क्लोजेज। ठीक है, ये एक श्रृंखला है, कौन सी चित्र श्रृंखला है ये? क्या जगदीश स्वामीनाथन ने इसे बनाया है या सतीश गुजराल ने, के जी सुब्रमण्यम या निरोध मजुमदार? इमेज क्लोजेज नाम से चित्र श्रृंखला की रचना करने वाले इसमें से कौन से चित्रकार हैं?
तो वो चित्रकार हैं आपके Nirod Majumdar. D right answer होगा इस प्रश्न का। प्रश्न संख्या नौ है ये, डी राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन का क्या कह रहा है कि किस कलाकार ने बंगाल के अकाल पर एक चित्र श्रृंखला बनाई थी। बंगाल के जो अकाल होता है ना, अकाल पड़ जाता है कभी कभी, आप लोग जानते ही हैं, सूखा जो हो जाता है, धरती वगैरह या तो फिर डूब जाती है बाढ़ में तब अकाल होता है, या फिर जो है बहुत बारिश ही नहीं होती है, जो है फसल वगैरह नहीं होती है तो अकाल होता है। इसी तरह के कई तरह के अकाल होते हैं और भी भूकंप का आ जाना, नुकसान होना, उसका अकाल। तो किस कलाकार ने, यहाँ पे प्रश्न है हमारा कि बंगाल के अकाल पर एक चित्र श्रृंखला, एक चित्र श्रृंखला उन्होंने बनाई। के जी सुब्रमण्यम ने बनाई थी, या बीसी सान्याल साहब ने, परितोष सेन ने, या ललित मोहन सेन ने, किसने? फटाफट कमेंट्स करते रहिए अपने लाइक शेयर के साथ, और वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा अगर आपको अच्छे प्रश्नों को फेस करना है तो कंपटीशन में। तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, परितोष सेन। बंगाल के अकाल पर एक चित्र श्रृंखला बनाई थी परितोष सेन साहब ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए हमारे स्क्रीन का, थ्रू द लेंस नामक चित्र श्रृंखला के रचनाकार हैं। चित्र श्रृंखला का क्या नाम है? थ्रू द लेंस. और इस चित्र श्रृंखला के रचनाकार, रचने वाले, बनाने वाले क्या ललित मोहन सेन हैं या फिर परितोष सेन, राम गोपाल विजयवर्गीय या मोहन शर्मा? ठीक है, थ्रू द लेंस नामक चित्र श्रृंखला के रचनाकार इनमें से कौन है? तो यह है हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह और इसका सही जवाब है परितोष सेन ही ने बनाया है इसे भी। थ्रू द लेंस नामक चित्र श्रृंखला को परितोष सेन ने ही बनाया है। और यहाँ भी आपने अभी पढ़ा है प्रश्न संख्या दस को, इसमें भी बंगाल के अकाल पर एक चित्र श्रृंखला बनाई थी, वो परितोष सेन ने ही बनाई थी। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या बारह है स्क्रीन का, कह रहा है पिकनिक किस कलाकार का बनाया गया चित्र है? चित्र का नाम है पिकनिक और चित्रकार का नाम आपसे ऑप्शन में पूछ रहा है कि सुबोध गुप्ता ने बनाया या फिर प्रदोष दास गुप्ता ने, धनराज भगत ने या राम किंकर बैज ने। वैसे ऑप्शन में तो सभी जो हैं आपके मूर्तिकार ही हैं लगभग लगभग ऑप्शन में, और यहाँ पूछ रहा है पिकनिक जो है वो एक चित्र है और चित्रकार इसमें से कौन है? तो मित्रों इसके चित्रकार हैं राम किंकर बैज साहब। राम किंकर बैज ने पिकनिक नामक चित्र बनाया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया में किस कलाकार ने अपने लेख लिखे हैं? इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया, ठीक है, इसमें पूछ रहा है किस कलाकार ने अपने क्या किए, लेख लिखे। सुधीर रंजन खस्तगीर ने या अब्दुल रहमान जुगताई साहब ने, गुलाम मोहम्मद शेख ने या शारदा चरण वकील ने? किसने लिखे? फटाफट कमेंट्स करते रहिए। आज के टॉप तीस प्रश्नों की मैराथन जो कि डेली रात आठ बजे आपकी चलती है, ये उनके लिए जानकारी दी जाती है। जो नए जुड़े हैं उन्हें पता चल जाए कि क्लास कितने बजे ये चलती है। तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सुधीर रंजन खस्तगीर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जीवन पुस्तक नामक चित्र के चित्रकार कौन है? जीवन पुस्तक, बिल्कुल ईमानदारी के साथ प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा। ईमानदारी का आशय यहाँ यह है कि अगर तीस प्रश्न है तो आपको, अगर आपने पहली बार में अपना विकल्प ए चॉइस किया है तो आपको ए ही मान के अपना काउंटिंग गिन लेना है। ये ईमानदारी का मतलब ये हुआ, ठीक है, तभी आप समझ पाएंगे कि हमने कितना सही किया। तो जीवन पुस्तक पूछ रहा है, जीवन जो पुस्तक है ये एक चित्र है का नाम है टाइटल, किसने बनाया? जॉर्ज किट ने या हेनरी मातिस ने, निकोलस रोरिक या जॉन कॉन्स्टेबल, किसने बनाया? तो मित्रों इसको बनाने वाले कलाकार का नाम है निकोलस रोरिक। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रसिद्ध कलाकार जॉर्ज जॉर्ज किट का जन्म किस देश में हुआ था? भारत में या अमेरिका में, इंग्लैंड में या श्रीलंका में? ठीक है, प्रसिद्ध कलाकार जॉर्ज किट, जॉर्ज किट साहब का जन्म कौन से देश में हुआ था? भारत में, अमेरिका या इंग्लैंड में? तो मित्रों उनका जन्म हुआ था श्रीलंका में। कहाँ में? श्रीलंका में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न का कहना है निम्न में से किस कलाकार के चित्रों का विषय दैनिक जीवन तथा वीरभूमि के निवासी रहे? यानी उनके चित्रों का जो थीम था, जो विषय था, हर चित्रकार का अपना एक विषय होता है। जैसे कि शैलियों में, पहाड़ी शैली में कई लोगों का एक अपना विषय था, किसी का कृष्ण लीला, किसी का गीत गोविंद, इस तरह से, ठीक है, किसी का रामायण, महाभारत, धार्मिक ग्रंथ। उसी तरह से इसमें से एक चित्रकार है जिनके चित्रों का विषय जो था वो दैनिक जीवन और वीरभूमि के निवासी रहे, ये दोनों विषय के रूप में। क्या वो देवी प्रसाद राय चौधरी थे जिनके ये विषय रहे, या फिर विनोद बिहारी मुखर्जी थे, या मीरा मुखर्जी थी, या मृणालिनी मुखर्जी थी, कौन थी? तो मित्रों वो चित्रकार थे आपके विनोद बिहारी मुखर्जी, जिनके चित्रों का विषय दैनिक जीवन और बीरभूम के निवासी रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न का कहना है कि विनोद बिहारी मुखर्जी के कौन से चित्र में लंबी आकृतियां अध्यात्मक की महानता को दर्शाती हैं। ध्यान से प्रश्न को देखिए क्या पूछा गया है। विनोद बिहारी के कौन से चित्र में, ये जितने चित्र आपको दिख रहे हैं सब विनोद बिहारी मुखर्जी के बनाए हुए चित्र हैं, लेकिन हमारा सवाल जो है वो ये है कि इसमें से वो कौन सा चित्र है जिसमें लंबी आकृतियां आध्यात्मक की महानता को दर्शाती हैं। मंदिर के घंटे वाले चित्र में, या ट्री लवर उनका बनाया जो चित्र है वो, या लाफ्टर चित्र जो उन्होंने बनाया है वो, या मध्यकालीन हिंदू संत जो बनाया है वो, इसमें से कौन सा वो चित्र? चारों चित्र उन्हीं का बनाया हुआ है, लेकिन हमें वो चुनना है जिसमें लंबी आकृतियां अध्यात्मक की महानता को दर्शाती हैं, वो कौन सा चित्र है इसमें से विनोद बिहारी मुखर्जी का। तो मित्रों वो जो चित्र है वो है मध्यकालीन हिंदू संत, इन्होंने बनाया है, और इसी चित्र में लंबी आकृतियां जो हैं वो अध्यात्मक की महानता को दर्शाती हैं। बहुत अच्छे प्रश्न हैं, अंदर के प्रश्न हैं, उम्मीद है कि बेहद पसंद आएंगे आपको। अगला है, यूनेस्को के द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय आधुनिक कला प्रदर्शनी में रविंद्रनाथ टैगोर के कितने चित्र प्रदर्शित किए गए थे? यूनेस्को के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आधुनिक कला प्रदर्शनी यानी इंटरनेशनल आधुनिक कला प्रदर्शनी में रविंद्रनाथ टैगोर, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने सड़सठ वर्ष की उम्र से लेखन छोड़ के चित्रकला में अपना कार्य शुरू किया था, उनके कितने चित्र प्रदर्शित किए गए थे? चार, सात, नौ या बारह चित्र। हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या अठारह, जिसका सही जवाब है मित्रों ए, चार चित्र। कितने प्रदर्शित किए गए थे? चार चित्र। अगला प्रश्न देखिए, ध्यान से देखिएगा प्रश्न को। गगनेंद्रनाथ टैगोर के चित्र के कौन से भाग में परियों की कहानी तथा साहित्यिक ग्रंथ पर आधारित चित्र आते हैं? इसको मैं आपको समझाऊंगा। पहले तो सबसे पहले बात तो ये जान लीजिए कि गगनेंद्रनाथ टैगोर के जो चित्रों का भाग है उसे पांच भागों में डिवाइड किया गया है। उनके चित्रों को पांच भागों में बांटा गया है। तो उसी पांच भागों में से एक भाग पे जिक्र यहाँ पे हमने प्रश्न बनाया है। यहाँ पूछ रहा है कि जो गगनेंद्रनाथ टैगोर के पांच भागों में चित्रों को बांटा है उसमें से कौन से भाग में उनके जो है परियों की कहानी, ठीक है, और साहित्यिक ग्रंथ पर आधारित चित्र आते हैं। मतलब पांचवें भाग में उनके परियों की कहानी और साहित्यिक ग्रंथ से संबंधित चित्र बने हैं, या चौथे भाग में, तीसरे भाग में, या पहले भाग में। ऑप्शन में इतना ही है, एक और भाग है जो आपके ऑप्शन में नहीं है, लेकिन यहाँ तो हमको चार ही विकल्प चाहिए। लेकिन उन्होंने पांच भागों में अपने चित्र को बनाए, हिस्से में बांटा, उसमें से एक भाग में परियों की कहानी और साहित्यिक ग्रंथ पर आधारित चित्र आते हैं। कौन सा भाग? अब मुझे उम्मीद है कि आपने प्रश्न समझ लिया होगा मेरा, तो उत्तर देने में भी आसानी होगा। तो मित्रों, ये जो प्रश्न है हमारा 19 नंबर है और इसका सही जवाब है पांचवें भाग में। किसमें? पांचवें भाग में। ए राइट आंसर होगा हमारे इस प्रश्न का। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, चैतन्य चित्रमाला किस कलाकार की चित्र श्रृंखला है? चैतन्य चित्रमाला चित्र श्रृंखला का नाम है, किसने बनाया? अवनींद्रनाथ टैगोर ने या गुलाम मोहम्मद शेख ने, गगनेंद्रनाथ टैगोर ने या अब्दुल रहमान जुगताई ने? बेस्ट सीरीज चल रही है, एक तरह से समझ लीजिए बहुत मेहनत किया जाता है तैयारी के लिए। इस बेस्ट श्रृंखला को बेस्ट तरीके से परफॉर्मेंस के साथ, अच्छे परफॉर्मेंस के साथ जरूर दीजिएगा और मेरे फेसबुक पेज को जरूर जाइएगा, फॉलो करिएगा। और अगर आपको लगता है कि वहाँ पे जो स्टार अपडेट है अगर आपको देना चाहिए तो ज़रूर उससे जुड़िएगा, अगर किसी का हेल्प करना चाहते हैं आप तो। तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो है आपका गगनेंद्रनाथ टैगोर का बनाया चित्र श्रृंखला है चैतन्य चित्रमाला। बढ़ते हैं, बीसवां प्रश्न था वो, इक्कीस नंबर प्रश्न देखिए, द्वारपाल निम्न में से किस कलाकार का चित्र है? चित्र का नाम है द्वारपाल। चित्रकार केसीएस पनीकर साहब हैं या ए ए अलमेलकर या सुरेश शर्मा या रथिन मित्रा। ठीक है मित्रों, अच्छा प्रश्न है, नया प्रश्न है ये भी। द्वारपाल नामक चित्र को किसने चित्रित किया? तो द्वारपाल चित्र को बनाने वाले चित्रकार हैं ए ए अलमेलकर। क्या है? ए ए अलमेलकर। अगला प्रश्न का कहना है, कुल देवता किस कलाकार की मूर्ति शिल्प है? मूर्ति शिल्प है, ध्यान दीजिएगा। कुल देवता शंखो चौधरी का बनाया यह मूर्ति शिल्प है या देवी प्रसाद राय चौधरी का, सरवरी राय चौधरी का या राम किंकर बैच का? नाम है कुल देवता और प्रश्न का कहना है कुल देवता किसने बनाया? ठीक है, यानी किस मूर्तिकार की रचना है कुल देवता।
तो कुल देवता के जो मूर्ति शिल्प के मूर्तिकार हैं वो हैं आपके शंखो चौधरी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न का कहना है, कलाकार यज्ञेश्वर शुक्ला ने किस कलाकार से चित्रकला की बारीकियां सीखी थी? यज्ञेश्वर शुक्ला एक आधुनिक कलाकार जिन्होंने चित्रकला की बारीकियां जो हैं इनमें से एक कलाकार से सीखी थी चित्रकला की बारीकियां। जे एम अहिवासी से या के जी सुब्रमण्यम साहब से, सतीश गुजराल से या एम एफ हुसैन से। ठीक है, तो चलिए मित्रों ड्रॉप करते रहिए कमेंट्स के सिलसिले को अपने। बहुत अच्छे प्रश्न हैं और वीडियो के अंत तक अपडेट रहिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब है जे एम अहिवासी से उन्होंने चित्रकला की बारीकियां सीखी थी। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन का, किस कलाकार ने जयपुर की एक गली नामक चित्र चित्रित किया? चित्र का नाम है जयपुर की एक गली। क्या बीसी सान्याल का चित्र है या नित्यानंद महापात्रा का, रामगोपाल विजयवर्गीय का या यज्ञेश्वर शुक्ला का? चित्र का नाम जयपुर की एक गली। चित्रकार कौन है? कमेंट्स आपको करना है मेरे उत्तर से पहले। तो सही जवाब क्या होगा इसका? इसका सही जवाब हो जाएगा डी, यज्ञेश्वर शुक्ला। अगला प्रश्न पच्चीसवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और प्रश्न कह रहा है, लकड़ी के ब्लॉकों की सहायता से नाव पर मानव जीवन नामक छापा चित्र बनाया। लकड़ी के जो ब्लॉक हैं उनकी सहायता से बनाया नाव पर मानव जीवन नामक छापा चित्र। ठीक है, पूछ रहा है किस कलाकार ने बनाया? शैलेंद्र नाथ डे ने, असित कुमार हल्दर ने, मुकुल चंद्र डे ने या प्रदोष दास गुप्ता ने? बहुत बेस्ट प्रश्न है और ये जितने भी प्रश्न हैं इसमें कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा और ध्यानपूर्वक इसकी तैयारी अपने दिमाग में रखिएगा। सही जवाब इस प्रश्न का है मित्रों मुकुल चंद्र डे ने। किसने बनाया था? मुकुल चंद्र डे ने। अगला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन का कह रहा है, एन एस बेंद्रे के संपूर्ण कला यात्रा को कितने भागों में विभक्त कर सकते हैं? बेंद्रे साहब की संपूर्ण जो कला यात्रा है उसको कितने भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं? चार भागों में या तीन भागों में, दो भागों में या इनमें से किसी भी भाग में हम डिवाइड नहीं कर सकते। ठीक है, सुपर मैराथन के सुपर प्रश्न आपके सामने हैं। पच्चीस छब्बीस नंबर प्रश्न है और जल्द ही फाइनल सबमिट होगा। तो चलिए देखते हैं क्या है आज का आपका परफॉर्मेंस। तो इसका सही जवाब जो है मित्रों वो हो जाएगा तीन। संपूर्ण कला यात्रा को कितने भागों में विभक्त कर सकते हैं? तीन भागों में।
अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का देखिए क्या कह रहा है। इनमें से कौन सी कृति के लिए एन एस बेंद्रे को राष्ट्रीय उपाधि मिली थी? यानी क्या बनाया था उनको राष्ट्रीय उपाधि मिली थी एन एस बेंद्रे साहब को इनमें से कौन सी कृति के लिए? सूरजमुखी के फूल या गाय और बछड़ा, कांटे या भारत छोड़ो। ये जितने भी चित्र हैं ये सब एन एस बेंद्रे के बनाए हुए हैं, लेकिन यहाँ हमारा प्रश्न है एन एस बेंद्रे की राष्ट्रीय उपाधि मिली थी किस कृति से? तो वो कृति थी आपके कांटे। क्या थी? कांटे थी। तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न 28 नंबर है, निम्न में से कौन कलाकार कबीरदास को लेकर एक श्रृंखला बनाना चाहते थे? इसमें से कलाकार थे जो कबीरदास को लेकर, ठीक है, कबीरदास को लेकर एक श्रृंखला वो बनाना चाहते थे, लेकिन वो श्रृंखला वो बना नहीं पाए, उससे पहले दुनिया से रुखसत हो गए। क्या वो मदन लाल नागर थे या अक्षय नागर, एम एफ हुसैन या मंजीत बाबा, कौन थे? श्रृंखला तो नहीं बना पाए, लेकिन उसका रेखा चित्र उन्होंने तैयार कर दिया था। उस कलाकार ने उस श्रृंखला के लिए रेखा चित्र तैयार कर दिया था, लेकिन वो श्रृंखला अधूरी रह गई, रेखा चित्र ही तक सीमित रह गया और वो दुनिया से चले गए। कौन थे वो कलाकार? तो मित्रों वो कलाकार थे आपके मदन लाल नागर। कौन थे? मदन लाल नागर साहब। ठीक है, 29 नंबर प्रश्न देखिए, बहुत शानदार प्रश्न है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ठीक है, एकदम रिसेंट प्रश्न है कला का। प्रश्न कह रहा है विश्व के पहले कॉटन मूर्तिकार के नाम से जाने जाते हैं। कॉटन मतलब जो रुई होता है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। रुई से वो कलाकार मूर्तियां बनाता है और मैं आपको बता दूं अभी तक उन्होंने लगभग 2000 मूर्तियां छोटी बड़ी मिलाकर बना चुके हैं वो कलाकार। कौन है वो कलाकार? विश्व के पहले जिन्होंने कॉटन से जो है अपनी मूर्तियां बनाने का नाम उनको दर्ज है, यानी उन्हें जाना जाता है। क्या परितोष सेन, दिनकर शंकर थोपटे, अनंत खैरनार या एम बी कृष्णन? ये सभी लोग मूर्तिकार ही हैं, लेकिन कॉटन से इसमें से कौन बनाते हैं? तो मित्रों कॉटन से बनाने वाले जो मूर्तिकार हैं उनका नाम है अनंत खैरनार। अनंत खैरनार मूल रूप से नासिक के महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, जन्मे हैं, और वो विश्व के सबसे पहले जो मूर्तिकार हैं जो कॉटन से अपनी मूर्तियां बनाते हैं। आप लोग उनके बारे में सर्च मार के देख लीजिएगा, बहुत बेहतरीन मूर्तियां बनाते हैं वो। और वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बुदेर पंच किस कलाकार का बनाया चित्र है? चित्र का नाम है बुदेर पंच। चित्रकार का नाम बताना है आपको कि ललित मोहन सेन ने बनाया या रामनाथ पसरीचा, सतीश गुजराल या केसजी सुब्रमण्यम। तो बुदेर पंच नामक चित्र को किसने चित्रित किया मित्रों? आखिरी और तीसरा प्रश्न फाइनल सबमिट कर दीजिए इस उत्तर को देने के बाद और बताइए कि क्या रहा आपका परफॉर्मेंस आज का। तो सही जवाब है इसका रामनाथ पसरीचा ने बनाया बुदेर पंच। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो और इसमें बताए गए प्रश्न आपको बेहद पसंद आए होंगे। तो लाइक शेयर कमेंट्स करते रहिएगा और फेसबुक पे जाके फॉलो जरूर कर लीजिएगा। और चलिए आज के लिए दीजिए, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि।